पीएम नरेंद्र मोदी ने तीनों कृषि कानूनों को वापस ले लिया है। इसके बाद से सियासत जारी है। कांग्रेस महासचिव प्रियंका गांधी ने केंद्र सरकार के फैसले का स्वागत किया है, लेकिन उन्होंने पीएम मोदी को चिट्ठी लिखकर लखीमपुर खीरी कांड में पीड़ितों को न्याय दिलाने की मांग की है। प्रियंका ने लखीमपुर कांड में केंद्रीय गृह राज्य मंत्री अजय मिश्र टेनी के बेटे को बचाने और राजनीतिक संरक्षण देने का आरोप लगाया है। प्रियंका ने कहा कि केंद्रीय गृह राज्य मंत्री अजय मिश्र टेनी के बेटे पर किसानों को कुचलकर मारने का आरोप है और आपकी पुलिस आरोपी को बचाने में जुटी हुई है। अगर आप किसानों के हितैषी हैं तो अजय मिश्र के साथ मंच साझा न करें। उन्होंने सीधे कहा कि लखीमपुर मामले में सरकार ने शुरू से ही आरोपी को बचाने की कोशिश की। प्रियंका ने पत्र में लिखा, आप देश के प्रधानमंत्री हैं, आप देश के किसानों के प्रति अपनी ज़िम्मेदारी अच्छी तरह से समझते होंगे। हर देशवासी के लिए न्याय सुनिश्चित करना प्रधानमंत्री का कर्तव्य ही नहीं, उनका नैतिक दायित्व होता है। कहा कि देशवासियों को संबोधित करते हुए आपने कहा कि सच्चे मन और पवित्र हृदय से किसानों के हित को देखते हुए कृषि कानून को वापस लेने का अभूतपूर्व निर्णय लिया है। आपने यह भी कहा कि देश के किसानों के प्रति आप नेक नियत रखते हैं। यदि यह सत्य है तो लखीमपुर किसान नरसंहार मामले में पीड़ितों को न्याय दिलवाना भी आपके लिए सर्वोपरि होना चाहिए। Bureau report, AB news.